Hello student, welcome to our YouTube channel. मैं पिंकी गिरी आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्टडी विद GIRI Sisters में। और आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जीवन के संगठन का स्तर यानी levels of organisation of life, second chapter हमारे life science का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हमारे life science का सेकेंड चैप्टर। तो हमारे सेकेंड चैप्टर में जिस तरह की, उम, टाइटल से ही हमें पता चल रहा है कि जीवन के संगठन का स्तर, जीवन किस तरह से बना, वो किस प्रकार से जीवन के रूप में आया। इससे पहले हमने फर्स्ट चैप्टर में क्या पढ़ा था, अपने जीवधारियों, बहुत सारे जो पृथ्वी पर जो किस तरह से प्राणी आए, कैसे उनका जन्म हुआ, लाइक बैक्टीरिया, वायरस, और उसके बाद से बहुत सारे ऐसे जीव जो समुद्र में पहले पाए गए, फिर वो धरती पर किस तरह से आए, उसके बाद कहीं जाके फिर मनुष्य का जन्म हुआ। तो उनके जीवन का किस तरह से, उम, संगठन हुआ, किस तरह से वो बने, उसके आधार पर ये चैप्टर हमें बहुत कुछ आगे चल के बताएगा और इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है क्या कि हमारा शरीर और जितने भी सं-, संसार के जितने भी जीवधारी हैं उनका शरीर कैसे बना हुआ है। तो उनका शरीर बना हुआ है वे सभी कार्बनिक और अकार्बनिक यौगिक जिससे मनुष्य एवं अन्य जीवों के शरीर का गठन होता है, उन्हें जैव अणु यानी biomolecules कहा जाता है। Biomolecules के द्वारा ही उनके शरीर का गठन हुआ है। Biomolecules क्या-क्या होते हैं वो हम जानते हैं। अकार्बनिक पदार्थ क्या है, वे सभी पदार्थ जिनमें कार्बन नहीं पाया जाता है, जनरली उनको अकार्बनिक पदार्थ कहा जाता है। और कार्बनिक पदार्थ जिससे कि सभी यौगिक जितने भी कंपाउंड्स हैं उनमें कार्बन पाया जाता हो तो उनको कार्बनिक यौगिक कहा जाता है। तो उन सभी को मिलाकर सभी जीवधारी का शरीर का गठन हुआ है। तो उ-, उन सभी जो गठन हुआ जिस मॉलिक्यूल्स के द्वारा, उनको हम लोग जैव अणु या biomolecules कहा जाता है। ठीक है, इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे भी समझ सकते हैं क्या कि किसी जीव के शरीर में पाए जाने वाले जटिल कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ जो जीवन के मौलिक का आधार होते हैं, जिनसे जीवन बनता है, वो उनका मौलिक आधार होता है, उनका बेसिक होता है, उनको हम लोग जैव अणु कहते हैं। ठीक है, जैसे अब जैव अणु में क्या-क्या एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, आप जैव अणु में एग्जाम्पल्स हो सकते हैं जितने पोषक तत्व हैं और हार्मोन्स हैं, इनका एग्जाम्पल हम लिख सकते हैं। अब पोषक तत्व किसे कहते हैं? पोषक तत्व उनको कहते हैं जो, आ, भोजन के जितने जो हम लोग भोजन खाते हैं ना, और उनसे हमें जितना कुछ हमारे शरीर की क्रियाएं पूरी होती है, हमारे शरीर के जितने भी काम होते हैं, उनको हम लोग पोषक तत्व कहते हैं। यानी शरीर के भोजन के आवश्यक अंग को पोषक तत्व कहा जाता है। अब पोषक का आवश्यक अंग क्या-क्या हो सकता है, हम लोग क्या जानते हैं, विटामिन्स है, प्रोटीन्स है, मिनरल्स हैं और carbohydrate है, कार्बोहाइड्रेट्स है। ये सब क्या है, भोजन के प-, पोषक तत्व के महत्वपूर्ण अंग हैं। तो इसमें हम लोग बहुत सारे ऐसे चीज़ समझेंगे, प्रोटीन हुआ, वसा हुआ, carbohydrate, खनिज लवण और विटामिन एवं जल, इन सबको मिलाकर एक कंप्लीट पोषक तत्व यानी न्यूट्रिएंट्स कहा जाता है, ठीक है। तो अब carbohydrate, उसके बाद हम लोग आएँगे कार्बोहाइड्रेट्स पे, लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर ये जानते हैं कि विभिन्न प्रकार क्या-क्या होते हैं। वाटर के हम लोग जिसका विशिष्ट उदाहरण क्या है, एच टू ओ जिसको कहा जाता है। इसका स्रोत क्या होता है, इसका सोर्स हम सभी क्या जानते हैं, भोजन एवं बाहरी सोर्स के द्वारा ही हम लोग एच टू ओ को लेते हैं। ये हमारे शरीर में क्या करता है, ये हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म के अंतिम रूप के उत्पाद के रूप में भी निकलता है। हम कोई भी जैसी क्रिया करते हैं ना, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे केमिस्ट्री वगैरह में जब आप रिएक्शन कराते हैं तो वाटर लास्ट में प्रोड्यूस होता है। तो हम भी जैसे कुछ भी करते हैं ना, तो हमारे शरीर में एक वाटर की उत्पत्ति होती है। हम कुछ भी यदि जैसे कि मेटाबॉलिज्म की क्रिया के रूप में अंतिम जो पदार्थ होता है वो वाटर के रूप में हमें मिलता है। इसका काम क्या होता है, वाटर का काम क्या होता है, कोशिकाओं के जीव द्रवों को तरल बनाने में, ठीक है। विसरण परासरण जैसे कि हुआ और छानन आदि क्रियाओं के लिए, फिर आंतों में एब्जॉर्प्शन के लिए, किडनी में फिर से अवशोषण के लिए और पाचक रसों के निर्माण के लिए, इवन हार्मोन्स के निर्माण के लिए भी और उनके परिवहन के लिए भी, यानी उनका जितना ट्रांसपोर्टेशन होता है उन सब में वाटर की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हम जैसे कहा जाता है ना कि हमारा सेवेंटी प्लस एबव हमारा पानी से ही हमारा शरीर बना हुआ है, उसी तरह से बाकी जो शरीर जितने जीवधारी हैं उनके शरीर के लिए भी वाटर के लिए उतना ही भूमिका होती है, उतना ही रोल वो प्ले करते हैं। कौन करता है? वाटर करता है, ठीक है। उसके बाद आता है हम लोग अम्ल। हमारे शरीर में अम्ल भी पाया जाता है जिसको एच सी एल के रूप में हम लोग जानते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड वो ऐसा एक एसिड है जो हमारे शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, मतलब जितना ज़रूरत होता है उसके हिसाब से पाया जाता है। यदि ये ज़्यादा भी ज़्यादा होने लगे तो क्या होती है, हमारे शरीर में एसिडिक की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, तो उससे हम लोगों को क्या होता है, बहुत सारे ऐसे नए नए तरह के बीमारियाँ भी बनने लगती हैं। तो ये एक शरीर में एक लेवल के रूप में पाया जाता है, ठीक है, जिसका लेवल जैसे बढ़ेगा तो वो हमारे शरीर में गलत इफेक्ट, गलत प्रभाव डालेगा। तो जो अम्ल का काम क्या है, इसका सोर्स है पाचक रस का एक प्रमुख अवयव है जो आमाशय में पेराटाइल कोशिकाओं द्वारा ये स्रावित होता है। पेराटाइल कोशिकाओं द्वारा, ये बात नोटिस कर लीजिएगा, पेराटाइल कोशिकाओं के द्वारा ये, पेराटाइल कोशिकाओं के द्वारा ये स्रावित होता है। जल का H प्लस और नमक का सी एल आयन मिलाकर, जो सी एल माइनस आयन होता है ना, जल का H प्लस और नमक का क्लोरीन आयन मिलाकर ये क्या बनता है, एच सी एल बनता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसका काम क्या होता है, ये गैस्ट्रिक रस को क्या करता है, अम्लीय एवं पेप्सिन एंजाइम को क्रियाशील बनाता है। गैस्ट्रिक रस जो होता है ना, वो उसको अम्लीय एवं पेप्सिन को एंजाइम को क्रियाशील बनाता है, जिससे कि जो आ, पेट में हम लोग जैसे सॉरी स्टमक में जो भी हम लोग कुछ खाते हैं, मुंह के द्वारा जो भी कुछ खाते हैं, हमें नहीं मालूम है हम क्या खा रहे हैं, ऐसे भी कुछ कुछ खा जाते हैं जो कि बहुत सारे उसमें माइक्रोब्स होते हैं, बैक्टीरिया वगैरह होता है, उन सबको ये जाता है ये उनके पास जाते ही अपना क्रिया ये मतलब अपना काम करना शुरू कर देता है और उसके बाद क्या करता है, उनको माइक्रोब्स को मारता है ताकि शरीर में इसका गलत इफ़ेक्ट ना पड़े। इनका काम बहुत ज़्यादा होता है, ये बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं। उसके बाद <clears throat> अमाशय में पेप्टिक कोशिकाओं द्वारा पेप्सिनोजेन जो कि निष्क्रिय पदार्थ को सक्रिय पेप्सिन में बदल देता है ये, ठीक है। ये पॉइंट को नोट करिएगा कि पेप्सी जो पेप्सिनोजेन जो निष्क्रिय होता है उसको सक्रिय कर पेप्सिन में बदलता है और प्रोटीन को भी पचाता है। एचसीएल आमाशय में भोजन के साथ आए हुए जीवाणुओं को भी मारता है, ठीक है। तो सबसे पहले इसका काम क्या है, गैस्ट्रिक रस को अम्लीय और पेप्सिन को एंजाइम, पेप्सिन एंजाइम को क्रियाशील बनाता है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, और प्रोटीन को पचाता है। और एचसीएल क्या करता है, वही हाइड्रोक्लोरिक एसिड आमाशय में भोजन के साथ आए हुए जीवाणुओं को भी मारता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं अम्ल, अम्ल हो गया। अब हम लोग आते हैं भस्म पे, जिसको बेस भी कहा जाता है। हमारे शरीर में सोडियम बाइकार्बोनेट की भी मात्रा पाई जाती है, जो कि अग्नाशयिक रस एवं पीत रस के रूप में उपस्थित होता है, जिसको पैंक्रेटिक जूस और बाइल और एंड बाइल भी कहा जाता है, उसमें ये उपस्थित रहता है, पीत रस के रूप में ये उपस्थित रहता है। अग्नाशयिक रस, इसका काम क्या है, अग्नाशयिक रस और पीत रस में उपस्थित जो सोडियम बाइकार्बोनेट है, आमाशय से ग्रहणी, ग्रहणी मतलब जिससे हम लोग जो भोजन ग्रहण ग्रहण करते हैं और जहाँ पर भोजन जाके इकट्ठा हो रहा है, यानी कि पेट में अर्ध पके, अर्ध करने वाले, प्रवेश करने वाले अर्ध पचे भोजन में उपस्थित जो एचसीएल को उदासीन कर देता है। हम लोग क्या जानते हैं कि जब हम लोग को ज़्यादा एसिडिक होता है तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग उसको ऐसा कुछ लेते हैं जिससे कि वो जो एसिडिक मीडियम है वो अल्कलाइन में कन्वर्ट हो जाता है। तो भोजन क्या हो गया, अल्कलाइन हो गया। यदि बहुत ज़्यादा एसिड हो रहा है तो हमारे जो इसको क्षारीय ना कर पाने, यानी इसको बिल्कुल भी अल्कलाइन नहीं हो हो पाने के कारण हमारे शरीर के बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। जैसे आ, हम लोग पढ़े हैं एसिड बेस्ड सॉल्ट में कि उसमें क्या होता है कि खट्टे डकार आने लगते हैं, तो इसको निष्क्रिय करने के लिए सोडियम बाइकार्बोनेट एक बहुत अच्छी भूमिका निभाती है। तो सोचिए हमारे शरीर में सब कुछ है और सब कुछ अपने एक लेवल के अनुसार है। यदि हमारे शरीर में जरा सा भी कुछ गड़बड़ हो रहा है, यानी कुछ गड़बड़ी आ रही है, तो जाहिर सी बात है हम बाहर से ही कुछ ना कुछ ऐसा कर रहे हैं, बाकी तो शरीर का सब कुछ एकदम लेवल में बना के रखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद आता है लवण, यानी सोडियम क्लोराइड जिसको कहा जाता है। हम मुख्यतः इसको बाहर से भी लेते हैं लेते हैं खाने में हम लोग लवण यानी कि नमक का उपयोग करते हैं, उसमें sodium bicarbonate sorry sorry sodium chloride पाया जाता है। तो इसे बाहर से भोजन के साथ खाया जाता है। कुछ ऐसे भी होते हैं जैसे समुद्री मछलियाँ होती हैं, उनमें भी लवण के रूप में हमें मिल सकता है, मांस होता है, मछली, दूध, अंडा खाने वाले सोडा इत्यादि से भी ये हमें प्राप्त हो सकता है, जिसको सोडियम क्लोराइड कहा जाता है। सोडियम क्लोराइड क्या करता है, सोडियम कोशिकाओं के सामान्य कार्य और पेशियों के संकुचन में और तंत्रिकाओं के उत्तेजनशीलता में ये, या फिर रक्त के मुख्य बफर के रूप में भी विभिन्न तरल पदार्थों को बनाए रखने के लिए और गैस्ट्रिक रस के में एसीएल के निर्माण में ये बहुत ज़्यादा सहायता करता है। जैसे कि हमने ऊपर अभी देखा ना कि वाटर का एच और क्लोरीन का माइनस आयन मिला के क्या बनता है, एचसीएल बनता है। तो ये क्लोरीन आया कहाँ से? ये क्लोरीन आया हमारे नमक से, लवण से आया, ठीक है। तो एचसीएल के निर्माण में सहायता करता है और सोडियम क्लोराइड क्या करता है, कोशिकाओं के सामान्य कार्य को, पेशियों के जैसे पेशियों का संकुचन हुआ, तंत्रिकाओं के उत्तेजनशीलता हुआ, रक्त के मुख्य बफर, अभी हम लोग पढ़ेंगे बफर क्या होता है, रक्त के मुख्य बफर में और विभिन्न तरल के विभिन्न तरल पदार्थ जैसे जो फ्लूइड होते हैं हमारे शरीर के, उसके परासरणी में दबाव, दाब को बनाए रखने में ये सहायता करता है, ठीक है। तो इतने सारे चीज़ हैं जो कि विशिष्ट उदाहरण के रूप में हमारे पास दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं, अच्छा कुछ गैसेस भी होती हैं जैसे कि ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का हम क्या जानते हैं, ऑक्सीजन के बिना तो हम सभी का रह पाना असंभव है। तो वायुमंडल में ये स्वतंत्र रूप से ऑक्सीजन श्वसन क्रिया में ग्रहण किया जाता है और विभिन्न जैविक क्रियाओं में जैसे कि एच सी ओ थ्री के विघटन में भी उत्पन्न होता है, ठीक है। तो वायुमंडल में ऑक्सीजन श्वसन के रूप में क्या हम लोग लेते हैं फेफड़ों से गैसों के आदान प्रदान के फलस्वरूप। उसके बाद ये ऑक्सीजन को रक्त और ऊतकों में पहुंचाया जाता है। फिर ऊतक कोशिकाओं से जीव द्रव के श्वसनीय पदार्थ के ऑक्सीकरण में जहाँ से ऊर्जा मुक्त होती है, हम लोग क्या करते हैं, एक श्वसन यानी कि ऑक्सीजन लेने के बाद एक एनर्जी भी उत्पन्न होती है। इस ऊर्जा का उपयोग क्या होता है, विभिन्न जैविक क्रियाओं में भी संचालन और कुछ एटीपी में भी संचित हो जाती है, ठीक है। उसके बाद आता है, यहाँ पर देखिए आपकी बुक में दिया हुआ है व्हाट इज़ बफर, बफर किसको कहा जाता है। आ, यहाँ पर दिया है देखिए बफर, बफर किया किसको कहा जा सकता है कि शरीर में आ, शरीर में जल एवं लवणों की सांद्रता को नियंत्रण करने के लिए आ, क्रिया को ऑस्मोरेगुलेशन कहते हैं। और एक घोल जो ऐसा होता है जो पीएच को परिवर्तन करने में रोकता है, पीएच को परिवर्तन को रोकता है, और जब उसे किसी अम्ल या क्षार के घोल को तनु के लिए मिलाया जाता है तो उस घोल को बफर कहा जाता है, ठीक है। बफर यहाँ पर बता दिया गया है। उसके बाद हम लोग आते हैं कार्बनिक ऑर्गेनिक Biomolecules किसे कहा जाता है। तो कार्बनिक जैव अणु को दो भागों में बांटा गया, एक है माइक्रो Biomolecules और दूसरा है मैक्रो Biomolecules, ठीक है। तो सूक्ष्म जो जैव अणु थे उनको सरल शर्करा यानी सिंपल शुगर में ही भी बांटा गया, जिसको सिंपल शुगर भी कहा जाता है। तो जिस carbohydrate में एक इकाई में ग्लूकोज होता है उसको मोनो मोनोसैक्राइड कहा जाता है। जैसे अभी मैं बताऊंगी आप लोग कि मोनोसैक्राइड क्या है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि carbohydrate क्या होता है। Carbohydrate में हम लोग क्या जानते हैं, carbohydrate तीन, आ, कार्बन, जैसे कि मैं यहाँ बता रही हूँ आप लोग को, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन तीनों से मिलके बना है carbohydrate. यानी इन तीन युक्त पॉलीहाइड्राइड पॉलीहाइड्रिक एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रिक कीटोन होते हैं, ठीक है? Carbohydrate क्या होते हैं? सी एच ओ युक्त, यानी कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन युक्त पॉलीहाइड्रिक, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है कि दूसरे शब्दों में carbohydrate वह यौगिक है जिसमें कई हाइड्रोक्सिल मूलक होते हैं, हाइड्रोक्सिल समूह और कीटोन समूह होते हैं, ठीक है, और या फिर एल्डिहाइड समूह के भी होते हैं, ठीक है। इसमें कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के बने यौगिक जिनमें हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का अनुपात जल के अनुपात के समान ही होता है, यानी कि टू इज टू वन के रेशियो में होता है, उन्हें carbohydrate कहा जाता है, ठीक है। तो जो carbohydrate जो होता है इसका सरलतम जो हम लोग सूत्र लिख सकते हैं सी एच टू ओ, जैसे कि टू इज टू वन लिखा है ना, आप लोग को देखिए यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा है टू इज टू वन के रेशियो में होता है। तो उसी तरह से इनका जो फार्मूला जो होता है carbohydrate का, यदि एग्जाम वगैरह में पूछे आपसे कि carbohydrate का फार्मूला, सिंपल फार्मूला क्या हो सकता है, तो आप इसको लिख सकते हैं सी एच टू ओ, सामान्य सूत्र ऐसे भी लिख सकते हैं। और जो सामान्य सूत्र में आप लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर सी एक्स भी लगा दी एच टू और उधर में ब्रैकेट बंद जैसे यहाँ पर दिया हुआ है सी एन और एच टू ओ और इस तरह से एन लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे यहाँ पर मोनोसेक्राइड जिसको सबसे सरलतम सूत्र कहा जाता है C N H two O और एन है, वो सरलतम सूत्र कहा जाता है, ठीक है। Carbohydrate का carbohydrate का जो सोर्स होता है वो क्या हो सकता है? दूध, गन्ना, चुकंदर, केला, आम, अंगूर, आलू, गाजर, जो भी आप कहिए, चावल, जौ, मक्का, बाजरा, ज्वार, जो जो भी कहिए, इन सब के ये में carbohydrate पाया जाता है। जैसे कि उदाहरण के रूप में आप यहाँ पर दिया भी गया है, रावादार, मीठा और जल में घुलनशील carbohydrate को शर्करा या शुगर कहा जाता है, ठीक है। तो ग्लूकोज भी हो सकता है, जिसको ग्लूकोज को रक्त शर्करा भी कहा जाता है, ठीक है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है C six H twelve O six, जैसे हम लोग सभी जानते हैं, शुगर, ग्लूकोज जिसको रक्त शर्करा भी कहा जाता है। और चीनी को जिसको सुक्रोज भी कहे या सुक्रोज भी कहिए, उसको हम लोग C twelve H twenty two और ओ एलेवन, ठीक है। यहाँ पर ये भी ध्यान रखिएगा कि जब भी हम लोग फार्मूला ऐड करते हैं तो टू इज टू वन के रेशियो में हमेशा क्या होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का होता है। तो इससे हम लोग आसानी से कोई भी फार्मूला को लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं कुछ जो मोनोसैक्राइड कार्बोहाइड्रेट्स का जिस तरह से उनके वर्गीकरण किया गया, तो मोनोसैक्राइड्स के रूप में उनको तीन तरह के होते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ प्रमुख मोनोसैक्राइड्स दिया गया है, राइबोज हो जिसमें आरएनए आता है, उसके बाद डीऑक्सी राइबोज है जिसको डीएनए भी कहा जा, डीएनए भी कहा जाता है। ग्लूकोज के, ग्लूकोज अंगूर में भी होता है, फ्रुक्टोज फल शर्करा में होते हैं। तो ये सब कुछ मोनोसैक्राइड्स होते हैं, ठीक है। और जो रवा मीठा या स्वीट्स जिसको जल में जो घुलनशील carbohydrate होते हैं उनको शर्करा भी कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरह से carbohydrate समझ में आ गया होगा। अब हम लोग जानेंगे कि माइक्रो biomolecules, ये तो माइक्रो biomolecules क्या है। तो जो अमीनो एसिड्स हैं, अमीनो अम्ल हम लोग जानते हैं ना कि प्रोटीन की इकाई होती है आ, आ, अमीनो अम्ल। तो प्रत्येक अमीनो अम्ल के जो केंद्र में कार्बन परमाणु होता है, जिससे कि जिससे एक अमीनो अम्ल एन एच टू और एक अमीनो कार्बोक्सिलिक मूलक जो समूह होता है सी डबल ओ एच, एक हाइड्रोजन परमाणु और एक सहकारी अल्कलाइल समूह आर, आर ग्रुप वाले, यानी जो जुड़े रहते हैं। तो जो अमीनो अम्ल में क्षारीय और अम्लीय दोनों समूह होते हैं, तो इसलिए इसको एम्फोटेरिक कहा जाता है। यानी इनकी प्रकृति कैसे हो गई, आ, कुछ एक अम्लीय कार्बोक्सिलिक मूलक के समूह होते हैं और दूसरे क्या होते हैं, एक एम्फोटेरिक, मतलब जो दोनों का ही क्षारीय और अम्लीय दोनों का जो समूह होता है उसको एम्फोटेरिक प्रकृति का ये अमीनो अम्ल हो जाता है, ठीक है। तो अब अमीनो अम्ल का हम लोग निर्माण कैसे होता है, जब कार्बनिक अम्ल का एक या एक से अधिक हाइड्रोजन परमाणु जो अमीनो समूह यानी एन एच टू द्वारा विस्थापित हो जाते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं, उससे हम लोग अमीनो अम्ल उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे कि एसिटिक अम्ल से ग्लाइसिन का निर्माण होता है, ठीक है। अभी हम लोग इतना ही दूर पढ़ते हैं, उसके बाद हम जब लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तो और आपको अच्छे से डिटेल्स में बाकी जो जितने भी हैं आप अमीनो अम्ल के बारे में, फैटी एसिड्स के बारे में, लिपिड के बारे में और न्यूक्लियोटाइड के बारे में ये जितने हैं उन सबको हम लोग ज़रूर से कवर करेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। तब तक आपको जितना बताया गया है उसको आप थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए। I hope so कि जितना कहा गया है, जितना मैंने अभी बताया आपको इस वीडियो में, आ, समझ में आएगा, और नहीं समझ में आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तब तक आप, मैंने अभी स्टार्ट किया है, धीरे धीरे हम लोग बढ़ते जाएंगे और अच्छे से इस चैप्टर को और डिटेल्स में कंप्लीट करते जाएंगे। तब तक आप लोग देखते रहिए, कीप वॉचिंग।